nios के दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट्स हैं। देखो, आप सबको पता है कि जो अप्रैल सेशन के स्टूडेंट हैं दसवीं और बारहवीं के, उनका जो ऑफलाइन क्लासेस है वो पिछले संडे से शुरू हो चुका है और दूसरा संडे भी आपका आने ही वाला है, यानी कि परसों आपका दूसरा क्लास लगने वाला है, आज शुक्रवार है। लेकिन अभी तक जो है nios ने आपके डैशबोर्ड में जो PCP Hall Ticket होता है वो अभी तक रिलीज़ नहीं किया है। आपको मैं एक बार एक लुक दिखा देता हूँ। ये पिछली बार का स्टूडेंट का डैशबोर्ड है। इस तरीके का कुछ दिखता है PCP Hall Ticket आप लोगों का, जिसमें आपको ट्यूटर नेम और पीसीपी डेट्स दिए गए होते हैं, सब्जेक्ट कोड और सब्जेक्ट नेम दिए गए होते हैं, ठीक है। और कहाँ आपको अटैम्प्ट करनी होती है क्लासेस, ये सारी डिटेल इसमें मिलती है। लेकिन अभी तक अप्रैल सेशन के जो स्टूडेंट हैं उनका PCP Hall Ticket आया नहीं है। तो काफ़ी बच्चे ये सोच रहे हैं कि क्या बिना PCP Hall Ticket के हम लोग ऑफलाइन क्लासेस जा सकते हैं कि नहीं जा सकते। तो देखो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपको PCP Hall Ticket लेके ही जाना है तभी आपको एंट्री मिलेगी, तभी आप ऑफलाइन क्लासेस अटेम्प्ट कर पाओगे। ऐसा नहीं है। आप सिर्फ अपनी आईडी कार्ड लेके चला जाना, जो भी आपकी आईडी कार्ड है, जो admission आपने करवाया है, आपके डैशबोर्ड में मिल जाएगा। देखो इस तरीके का दिखता है। तो ये वाला आईडी कार्ड आप प्रिंट आउट करवा के आईडी कार्ड लेके जा सकते हो और अपने आईडी कार्ड के बेस पर ही अपनी क्लासेस को अटेम्प्ट कर सकते हो। मैंडेटरी नहीं है कि PCP Hall Ticket आए ही आप लोगों का, वो जब भी आएगा, हो सकता है कि आपको लेट मिले वो, वो जब भी आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। लेकिन अभी आपको क्लासेस अटेम्प्ट करनी है। एक क्लासेस हो चुका है, पिछले संडे हुआ था और आज शुक्रवार है, यानी कि परसों आपको दूसरा क्लास लगने वाला है। तो अपने स्टडी सेंटर जा सकते हो। और अगर आपको कंफर्म करना है ना अपने टीचर से कि क्लास लग रही है कि नहीं लग रही है, या बिना PCP बैच हॉल टिकट के हम आ सकते हैं कि नहीं आ सकते, तो वो भी कर सकते हो। इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखा है कि आप अपने टीचर का मोबाइल नंबर कैसे निकाल सकते हो, तो वीडियो को आप देख लेना, अपने टीचर का मोबाइल नंबर निकाल के आप बात कर लेना, ठीक है। फ़िलहाल मैं यही कहूँगा कि जिन जितने भी बच्चे अभी अप्रैल सेशन में admission लिए हैं दसवीं या बारहवीं के, उन सबको ऑफलाइन क्लासेस अटैम्प्ट करनी चाहिए, ज़रूरी है अटैम्प्ट करना, ठीक है। और आप बिना PCP बैच हॉल टिकट के भी जा सकते हो, ठीक है। सिर्फ आपको अपनी आईडी कार्ड लेके जानी है, जो nios की आईडी कार्ड है वो लेके जानी है, आपको एंट्री मिल जाएगी। तो आप लोग अटैम्प्ट करो। और इसके रिगार्डिंग कोई भी आपको और मन में प्रॉब्लम है तो आप मुझे comment कर देना। ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप वीडियो पर नए हो तो। और मिलते हैं अगले वीडियो में।